पुरी दुनिया के ऐसे अजूबों और चमतकारों से भरी है जिसके कल्पना भी नहीं की जा सकती। पुरुषों के बारे में आपको जानकर हरानी होगी कि ये देश रगिस्तान से घिरा होने के बावजूद यहां पर उंटों की बजाए गदों का प्रयोग किया जाता है। अपने मेकप पर देती थी उतना ही ध्यान पुरुष भी अपने मेकप पर दिया करते थे। जिसके पीछे कारण होता था कि ऐसा करने से उनके देव तक खुश रहते थे। और साथे बुरी आत्माओं से उनकी रक्षा भी होती थी। मेकप में यहां के लोग मेहंदी और लाल रंग का प्रयोग किया करते थे। उसके अलावा वो लोग हरे और काले रंग का सूर्मा भी प्रयोग किया करते थे। प्रचीन मिश्र के लोग मौत के बाद की जिन्दगी में बहुत ज्यादा यकीन रखते थे। उनका मानना था कि मौत तो बस एक पड़ाव है। इसके बाद भी हमें दूसरी दुनिया में जिन्दगी मिलती है और हमारा दुबारा जन भी होता है। लेकिन मौत के बाद की जिन्दगी का सफर तै करने के लिए मानव शरीर का सही अवस्था में होना बहुत जरूरी है। इसलिए वो लोग ममी बनवाया करते थे। ममी बनाने के लिए मुर्दे को पट्टी बांधने से पहले उसके अंद्रूनी अंग निकाल लिये जाते थे। मुर्दे का दिमाग उसकी नाग से निकाला जाता था। उसके बाद इन अंगों को एक उपकरन में रखा जाता था। लेकिन दिल को नहीं निकाला जाता था क्योंकि ये लोग दिल को आत्मा का प्रतीक मानते थे जस जगा पर ममी को बना कर रखा जाता था वस जगा पर खाने पीने की हर एक चीज को भी रखा जाता था लेकिन प्राचीन मिश्र में ममी बनवाने का हक सिर्फ राजा और जमीनदारों को ही था आपको जानकर हरानी होगी कि मिश्र के चिकित्सक वर्थमान चिकित्सकों की तरह ही अलग-अलग चीजों के विशेशा के होते थे और वहां हर रोग के चिकित्सक अलग होते थे जो अपने ग्यान में माहिर होते थे मिश्ट में पुरिशों की तरह महिलाओं को बराबर का दिकार दिया गया था महां की ओरतें जमीन खरीद सकती थी, जज़ बन सकती थी, तलाग दे सकती थी और तो और वो बाहर काम कर सकती थी, जहां उन्हें समान वेतन दिया जाता था वो किसी दी शेत्र में काम कर सकते थी और उन्हें किसी रोक टोक का कोई सामना नहीं करना पड़ता था प्रचीन मिश्टर के लोग राक्षसों पर भी यकीन किया करते थे लेकिन साथ ही वो लोग ये भी मानते थे कि ये देवताओं से ज्यादा शक्तिशाली नहीं है वो लोग हजारों देवी देवताओं को पूजा करते थे और देवी देवता मिश्टर के लोगों की जिंदगी से जुड़े हुए थे जिसे जिंदगी देने वाला देवता अलग था और शरीर देने वाला देवता अलग था प्रचीन मिश्रु में बिल्लियों का एक अलग ही स्थान था जब भी उनके कोई पालतो बिल्ली मर जाती थी तो उसकी ममी बनाई जाती थी और उन्हें चूहों और एक कटोड़ी दूद के साथ दफनाया जाता था दूस्तों आज की एपिसोड में बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे साथ ही बिल आइकन को भी दबाएं ताकि आने वाली हर एक वीडियो का आपको अपडेट मिल सके तो मिलते हैं अग क्लिए वीडियो में तब तक के लिए धनेवाद